अरे अरे आराम से आराम से। देखिए यहाँ तो हॉटलाइन पर हैं अर्जुन और काशवी और यहाँ भी कर रहे हैं ये एक दूसरे से झगड़ा। वेल, देखिए जहाँ होता है ना प्यार वहाँ होती है थोड़ी बहुत तकरार। अब बस छोड़ दीजिए आप दोनों अपना अपना गुस्सा और आप दोनों को करना चाहिए एक दूसरे से सिर्फ और सिर्फ प्यार। बाय। तो चलिए फिर लेकर चलते हैं आपको Yeh Hai Chahtein के सेट पर और पता कर कर आते हैं कि क्या कुछ हो रहा है इनकी कहानी में आज।
जल्द ही आ गई है मोंटी की बारात, जिसमें काशवी, आदित्य और बाकी के सभी घर वाले झूम रहे हैं, नाच रहे हैं। लेकिन इस शादी से नदारद है अर्जुन। लेकिन करुण कर रहा है अर्जुन को मिस, तभी तो वो वीडियो कॉल पर कर रहा है अर्जुन से बात। तभी वहां पहुंच जाती है काशवी, जो अर्जुन से बातें करने लगती है। ऐसे में जब आदित्य ये नजारा देखता है तो काशवी पर भड़क उठता है।
बेसिकली अभी अर्जुन पे एक लांछन लगा है, उस पर एक ब्लेम हुआ है कि उसने जो मोंटी की होने वाली बीवी है उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की या उसको मॉलेस्ट करने की कोशिश की, ऐसे बहुत संगीन आरोप लगा है। हालांकि अब मैं अर्जुन के साथ वन ऑन वन फाइट में उतर चुका हूँ। फाइट यानी not the physical one but that कि काशवी को पाने की फ़ाइट जो है उसमें। एंड uh, उस सिलसिले में अब तो मुझे खुशी होती है जब अर्जुन को तकलीफ़ होती है। तो अर्जुन को सबके सामने ईशा बोलती हैं कि मैं शादी तभी करूँगी मोंटी से क्योंकि जब जब ये मेरे सामने नहीं होगा, क्योंकि मेरे सामने आता है तो मुझे बुरा लगता है, तो मुझे बड़ा सुकून मिलता है। बोलते हैं ना कलेजे विच ठंड पै गई, ये वो वाला सुकून है। उतने में जब अर्जुन को घर से निकाल देते हैं then वो करुण से बात कर रहा होता है और काशवी पहुंच जाती है एज यूजुअल, और करुण से फ़ोन लेकर वो बात कर रही होती है और वो मैं देख लेता हूँ, तो फिर मेरा पारा चढ़ जाता है कि इतना कुछ हो गया उसके बाद भी तुम मुझसे बात कर रही हो, मतलब उस पर इतना संगीन आरोप ना कैसे कर सकती हो। लेकिन काशवी को कॉन्फिडेंस है कि अर्जुन ऐसा नहीं कर सकता, तो वो डिफेंड करती है मुझसे। ट्विस्ट एंड वह ये है कि अर्जुन के खिलाफ सारे सबूत मिलते हैं। अब वो क्या है ये तो आगे पता चलेगा, लेकिन एक के बाद एक के बाद एक जब ईशा उसके साथ जो भी घटना घटी है उसके जो सबूत डालती है वो सबूत सारे अर्जुन के खिलाफ जाने लगे हैं। महिमा चाची ये लोग तो अपने आप में ही खुश हैं कि अपने आप ऑटो पायलट मोड पे कुछ ना कुछ चल रहा है और इसमें अर्जुन फंस भी रहा है। मैं खुश हूँ, लेकिन एग्जैक्टली क्या है वो अभी चार पांच एपिसोड में अपने आप ड्रामा खुल जाएगा। बट हाँ, सबूत तो उसके खिलाफ है और और जेन्यून वे में ऐसा है कि पुलिस भी जब इन्वेस्टिगेशन करती है उनको भी वो सबूत वैलिड मिलते हैं, तो वो कहानी में ट्विस्ट आएगा। मेरा हो भी सकता है, महिमा का हो भी सकता है, चाचे का हो भी सकता है, थर्ड पार्टी का भी हो सकता है। आ, इतना है कि जो प्रिडिक्टेबल इजी इजी लग रहा है वो इतना हंड्रेड परसेंट नहीं होगा, कुछ हद तक प्रिडिक्ट कर पाएंगे, लेकिन कुछ हद तक वो डेफिनेटली कुछ ट्विस्ट बड़ा आएगा। सो वेट एंड वॉच, मज़ा आएगा, इंटरेस्टिंग होगा, ड्रामा रहेगा।
मुंबई से पूजा निषाद के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
हाँ हाँ, हम तो लेकर ही आते हैं आपके लिए 24/7 एंटरटेनमेंट। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है आप इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें और हाँ सुनिए सुनिए, आप हमें फॉलो करें व्हाट्सएप पर भी। Take care, bye.